नमस्कार दोस्तों, BYJU'S IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके सामने 27 जुलाई 2021 के Daily Quiz प्रस्तुत कर रहे हैं, जिसमें द हिंदू अखबार, भारत सरकार के विभिन्न मंत्रालय और PIB की प्रमुख घोषणाओं के आधार पर हम प्रारंभिक परीक्षा के प्रश्न आपको देते हैं। इसी के साथ साथ विगत वर्षों की परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न प्रैक्टिस के लिए देते हैं और अंतिम भाग में आज के प्रमुख तथ्य की हम चर्चा करते हैं। आज के Daily Quiz के अपने पहले प्रश्न को हम देखते हैं। भगत सिंह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? पहला, वे प्रारंभ से ही असहयोग आंदोलन के खिलाफ थे। आप ध्यान रखें, प्रारंभ में भगत सिंह के द्वारा असहयोग आंदोलन का समर्थन किया गया, लेकिन चौरी चौरा की घटना के बाद जब असहयोग आंदोलन को महात्मा गांधी के द्वारा समाप्त कर दिया गया अचानक, उसके बाद एक तरह से वो इस तरह की भूमिकाओं से अलग हो गए। इस घटना के बाद उन्होंने अपने आप को प्रमुख रूप से क्रांतिकारी राष्ट्रवाद से जोड़ दिया और आगे चलकर क्रांतिकारी गतिविधियों के माध्यम से भारत में आज़ादी की स्थापना के लिए उन्होंने प्रमुख रूप से प्रयास किए। तो प्रारंभ में वो इसका समर्थन कर रहे थे, न कि प्रारंभ से ही उसके विरोधी थे। इसीलिए पहला पॉइंट आपका गलत है। दूसरा, उन्होंने सुखदेव और चंद्रशेखर आजाद के साथ हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन यानी HSRA की स्थापना की। ध्यान रखिए, 1928 में इस संगठन की स्थापना की गई और इसमें भगत सिंह का भी प्रमुख रूप से योगदान था। इसीलिए दूसरा अगर हम यहाँ पर पॉइंट देखें तो ये आपका सही है, पहला गलत है, इसीलिए आपका आंसर हो जाता है बी, केवल दो। यहाँ पर यह प्रश्न हमने आपसे इसलिए पूछा है क्योंकि भगत सिंह के ट्रायल के संबंध में ब्रिटिश समय के जो आलेख हैं उन्हें अगर हम देखें तो प्रमुख रूप से पाकिस्तान के लाहौर शहर में अनारकली टॉम में जो पंजाब आर्काइव्स है वहाँ पर ये दस्तावेज रखे हुए हैं। तो उनको एक तरह से भारत में लाकर उनके संबंध में लोगों को सूचना देना या उसको लोगों को दिखाना, इसके संबंध में एक तरह से यहाँ पर कुछ लोगों के द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं। इसी में अगर हम प्रमुख रूप से देखें तो पंजाब यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर हैं चमन लाल, उनके द्वारा प्रमुख रूप से प्रयास किए जा रहे हैं, जिससे कि भगत सिंह के ट्रायल के संबंध में जो दस्तावेज हैं उनको भारत में एक तरह से लाया जा सके। आज के दूसरे प्रश्न को हम देखते हैं। निम्नलिखित में से किसे हाल ही में भारतीय हरित भवन परिषद यानी इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल द्वारा ग्रीन सिटी प्लेटिनम रेटिंग प्रदान की गई है? तो यह रेटिंग आप ध्यान रखें कांदला विशेष आर्थिक क्षेत्र को प्रदान की गई है। इस रेटिंग के संदर्भ में अगर हम देखें तो यह रेटिंग प्राप्त करने वाला कांदला अगर हम विशेष आर्थिक क्षेत्रों में देखें तो पहला ऐसा ग्रीन जोन है जिसको इस तरह से प्लेटिनम रेटिंग दी गई है। इस परिषद की अगर हम बात करें Indian green building council IGBC, इसकी स्थापना 2001 में भारतीय उद्योग परिसंघ के द्वारा की गई थी। इस परिषद का प्रमुख रूप से उद्देश्य यह है कि सभी के लिए एक स्थायी निर्मित वातावरण को सक्षम करना और भारत को 2025 तक सतत निर्मित वातावरण में वैश्विक नेतृत्वकर्ता के रूप में स्थापित करना, यानी सतत विकास के साथ में जो भी भवन निर्माण किए जा रहे हैं वो सतत विकास के साथ जुड़े रहें। इस प्रक्रिया को 2025 तक भारत में पूर्ण रूप से एक तरह से मजबूती से स्थापित करना चाहता है भारतीय उद्योग परिसंघ, और इसीलिए Indian green building council IGBC का गठन 2001 में किया गया। इसके द्वारा अगर हम देखें तो प्रमाणन या जो सर्टिफिकेट है वो इन अलग-अलग श्रेणी में दिया जाता है, यानी IGBC ग्रीन नई इमारतें, मौजूदा इमारतें, IGBC ग्रीन होम्स है उनको रेटिंग दी जाती है। IGBC green school, green factory building, township को एसईजेड स्पेशल इकोनॉमिक जोन, जिसमें कांदला को यहाँ पर पहली बार दिया जा रहा है। इसी के साथ साथ अन्य लैंडस्केप और मास रैपिड ट्रांजिट सिस्टम, तो इस तरह के अलग अलग जो तंत्र हैं उनको प्रमुख रूप से यहाँ पर प्रमाणन दिया जाता है। इस प्रमाणन या सर्टिफिकेट की अगर हम बात करें तो अलग अलग श्रेणी में दिया जाता है। जैसे प्रारंभ में केवल सर्टिफाइड किया जाता है और इसके लिए जो नंबरिंग है वो 51 से 60 के बीच में होनी चाहिए। और ये बेस्ट प्रैक्टिस जो करते हैं, जो अच्छे सतत विकास के लिए साधन अपना रहे हैं, उनको एक तरह से दिया जाता है। तो वो बिल्डिंग जो सामान्य अच्छी सतत विकास की सारी नीतियां अपना रहे हैं उनको सर्टिफाइड किया जाता है। आगे चलकर उनको सिल्वर एक तरह से सर्टिफिकेट दिया जाता है अगर उनकी पॉइंट की रैंकिंग 61 से 70 के बीच में होती है, क्योंकि उनकी अगर हम परफॉर्मेंस देखें तो भवन निर्माण में जो सतत एक तरह से साधन है उनका उपयोग करना। जैसे एक प्रमुख आप उदाहरण देखें कि जो भी भवन निर्माण किया गया है वहां पर बिजली की आपूर्ति के लिए प्रमुख रूप से अगर हम देखें सौर ऊर्जा का उपयोग करना, या इस तरह से भवन निर्माण करना कि वहां पर कूलिंग सिस्टम की बहुत कम आवश्यकता पड़े, ये भवन निर्माण में एक तरह से सतत ऊर्जा के स्तर को स्थापित करने की प्रक्रियाएं हैं। तो इस तरह की प्रक्रियाओं के आधार पर ये रेटिंग दी जाती है। गोल्ड रेटिंग का मतलब है 71 से 80 के बीच में, और ये राष्ट्रीय स्तर पर अगर हम देखें तो सबसे अच्छा जो कदम उठाने वाली बिल्डिंग्स हैं उनको एक तरह से दिया जाता है। प्लेटिनम अगर यहाँ पर सर्टिफिकेट दिया जाता है किसी भी संस्था को तो ये एक तरह से उस संस्था के द्वारा जो भी सतत विकास के लिए अपने यहाँ काम किए गए हैं उनमें एक वैश्विक नेतृत्व को दिखाता है। यहाँ पर ऐसी तकनीकों का उपयोग किया गया जिसको विश्व में अन्य देशों के द्वारा, अन्य संस्थाओं के द्वारा भी अपनाया जा सकता है। तो ग्लोबल लीडरशिप के लिए प्लेटिनम एक तरह से ये रैंकिंग दी जाती है और अलग-अलग जो मानक हैं उनके आधार पर एक तरह से ये रैंकिंग दी जाती है। तीसरे प्रश्न को हम देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ठाणे क्रीक फ्लेमिंगो अभ्यारण्य को रामसर स्थल के रूप में नामित किया गया है। ध्यान रखें अभी इसका प्रस्ताव है, अंतिम रूप में नामित नहीं किया गया है। दूसरा, आर्द्र भूमि में झीलें और नदियां भूमिगत जलभृत यानी हम इसे भूमिगत अंडर वाटर एक्विफायर कहते हैं, दलदल के क्षेत्र, चावल के खेत और नमक पैन शामिल होते हैं। आप ध्यान रखें वैश्विक स्तर पर आर्द्र भूमि या वेटलैंड को संरक्षित करने के लिए इन्हें रामसर एक तरह से वेटलैंड या रामसर स्थल घोषित किया जाता है। वैश्विक स्तर पर आप ध्यान रखें आर्द्र भूमि या वेटलैंड्स हैं उनको संरक्षित करने के लिए ईरान के रामसर शहर के आधार पर एक कन्वेंशन हस्ताक्षर किया गया 1971 में। इसे रामसर कन्वेंशन कहा जाता है। और रामसर कन्वेंशन के आधार पर अलग अलग देशों में जो वेटलैंड है, आर्द्र भूमि है, उन्हें रामसर स्थल घोषित किया जाता है, जिससे कि उनका संरक्षण मजबूत किया जा सके। इन्हें एक तरह से जैव विविधता के लिए काफी महत्वपूर्ण माना जाता है। अगर हम इस कन्वेंशन की बात करें जैसे 1971 में हस्ताक्षर किया गया, ये उन्नीस से लागू हो गई। भारत ने उन्नीस सौ बयासी में अपने आप को इसमें शामिल किया। वर्तमान में भारत में कुल बयालीस अलग अलग रामसर स्थल घोषित हैं। इसी श्रेणी में अगर हम देखें तो महाराष्ट्र में ठाणे क्रीक जो फ्लेमिंगो अभ्यारण्य है उसको भी रामसर स्थल में शामिल करने के लिए एक प्रस्ताव किया गया है। और जब हम आर्द्र भूमि की बात करते हैं रामसर में, तो नदियों का, झीलों का क्षेत्र, भूमिगत जो भी एक तरह से पानी के क्षेत्र हैं, दलदल के क्षेत्र, चावल के जो खेत हैं उनका भाग, नमक के जो मैदान है वहां पर अगर पानी भरा हुआ है, तो इस तरह के जो क्षेत्र हैं इनको अगर हम देखें तो प्रमुख रूप से आर्द्र भूमि क्षेत्र में शामिल किया जाता है। इस आधार पर अगर हम देखें तो पहला यहाँ पर पॉइंट गलत है, दूसरा सही है, तो आंसर आपका बी केवल दो सही है। यहाँ पर यह प्रश्न हमने आपसे इसलिए पूछा है क्योंकि अगर हम बात करें मुंबई महानगर क्षेत्र की तो उसमें पहली रामसर साइट हो सकती है और ये होगी ठाणे क्रीक फ्लेमिंगो सेंचुरी। इसके संबंध में जो महाराष्ट्र में स्टेट वेटलैंड अथॉरिटी है उसको एक तरह से प्रस्ताव भेजा गया है और जल्द इसकी मंजूरी मिलकर इसके लिए आगे अगर प्रस्ताव मंजूर होते हैं तो यह रामसर साइट के रूप में इसको स्थापित किया जा सकता है। अगले हम प्रश्न को देखते हैं, निम्नलिखित में से किस देश की सीमा भूमध्य सागर से लगती है? Lebanon, Syria, Jordan, Montenegro, Iraq. इसके लिए आपको मैप एक तरह से ध्यान रखना पड़ेगा। अगर हम यहाँ पर मैप देखें तो ये भूमध्य सागर का क्षेत्र है। अगर हम मैप में देखें तो ये लेबनान देश है जिसकी सीमा लगती है भूमध्य सागर में। इसी के साथ साथ देखें अगर हम मॉन्टेनेग्रो, इसकी सीमा भी यहाँ पर भूमध्य सागर से लगती है। और अगर हम बात करें सीरिया की, इसकी सीमा भी लगती है। इसी के साथ साथ अगर हम जॉर्डन की बात करें या हम इराक की बात करें तो उनकी सीमा भूमध्य सागर से नहीं बनती है। तो यहाँ पर हमने जो प्रश्न पूछा है उसके अनुसार आपका आंसर है लेबनान, सीरिया और मॉन्टेनेग्रो, यानी वन, टू और फोर। तो आंसर आपका हो जाता है सी, केवल एक, दो और चार। यह प्रश्न हमने आपसे इसलिए पूछा है क्योंकि लेबनान में प्रधानमंत्री पद के लिए एक व्यक्ति को अब नामित कर लिया गया है और ये वहां के एक अरबपति व्यापारी हैं नजीब मिकाती, इन्हें लेबनान के नए प्रधानमंत्री के रूप में एक तरह से चुना गया है क्योंकि अगर हम देखें लगभग एक साल से वहां पर कार्यवाहक सरकार काम कर रही है। आप ध्यान रखें लेबनान में अलग अलग धार्मिक एक तरह से जो जनसंख्या है उसके आधार पर वहां पर राजनीतिक एक तरह से ढांचा बना हुआ है और वहां पर निश्चित रूप में है कि लेबनान में जब हम राष्ट्रपति की बात करते हैं तो हमेशा कोई मैरोनाइट ईसाई व्यक्ति ही उसका राष्ट्रपति हो सकता है। जब हम लेबनान के प्रधानमंत्री की बात करते हैं तो यह पद एक सुन्नी मुस्लिम को मिलता है, जैसा अगर हम देखें नाजिब मिकाती के लिए। और लेबनान की संसद का जो अध्यक्ष है वो हमेशा एक शिया मुस्लिम हो सकता है। Daily Quiz के अपने दूसरे भाग में हम आते हैं जहां पर हम सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा में विगत वर्ष में पूछे गए प्रश्न आपसे पूछते हैं। यहाँ पर आज हमने 2013 में पूछे गए प्रश्न को लिया है। प्रश्न को देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के संविधान में संशोधन केवल लोकसभा में एक विधेयक पेश करके शुरू किया जा सकता है। ध्यान रखें अगर हम आर्टिकल 368 की बात करें जो संशोधन के संबंध में है तो यह प्रस्ताव लोकसभा, राज्यसभा यानी संसद के किसी भी सदन में लाया जा सकता है। केवल लोकसभा में संविधान संशोधन का प्रस्ताव लाया जा सकता है, ये कथन गलत है। दूसरा, यदि ऐसा संशोधन संविधान के संघीय स्वरूप में परिवर्तन करने का प्रयास करता है तो संशोधन को भारत के सभी राज्यों के विधायिका द्वारा अनुसमर्थित करने की भी आवश्यकता होती है। यदि किसी तरह का संविधान संशोधन संघीय स्वरूप में परिवर्तन करने जा रहा है तो राज्यों की जो विधायिका है उसका भी एक तरह से समर्थन प्राप्त होना आवश्यक है, लेकिन सभी राज्यों का ऐसा नहीं है। यहाँ पर कम से कम आधे जो राज्य उनकी विधायिका के द्वारा एक तरह से प्रस्ताव को मंजूरी मिलनी चाहिए। तो दोनों कथन यहाँ पर गलत हैं, तो आंसर आपका डी, ना तो एक ना ही दो। Daily Quiz के अपने तीसरे भाग में हम आज के प्रमुख तथ्य की चर्चा करते हैं। इसमें हम मोनोक्लोनल एंटीबॉडी की चर्चा करेंगे। यहाँ पर यह तथ्य हमने इसलिए लिया है क्योंकि बायोकॉन कंपनी के द्वारा मोनोक्लोनल एंटीबॉडी का एक तरह से उत्पादन करने की प्रक्रिया शुरू की जा रही है। इसके संबंध में प्रमुख रूप से हम देखते हैं कि यह क्यों महत्वपूर्ण है और वर्तमान में कोविड नाइन्टीन के इलाज के लिए इसको काफी महत्वपूर्ण माना जाता है। अगर हम मोनोक्लोनल एंटीबॉडी की बात करें तो ये प्रयोगशाला में निर्मित प्रोटीन होते हैं और वायरस एक तरह से जो हानिकारक रूप में शरीर को नुकसान पहुंचा सकते हैं उनसे लड़ने के लिए एक तरह से प्रतिरक्षा प्रणाली के रूप में ये काम करते हैं। और हमारे शरीर में जो एंटीबॉडी का एक तंत्र होता है उसी की एक नकल होते हैं मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, जिन्हें प्रयोगशाला में निर्मित किया जाता है। सोट्रोविमैब मोनोक्लोनल एंटीबॉडी की अगर हम बात करें तो कोविड नाइन्टीन का जो वायरस है जिसमें जो स्पाइक प्रोटीन होते हैं, अगर आप कोविड नाइन्टीन का वायरस देखें तो इस तरह से स्पाइक्स होते हैं, तो इस स्पाइक प्रोटीन के खिलाफ एक तरह से ये एंटीबॉडी काम करता है। कोविड नाइन्टीन का वायरस जिस व्यक्ति को प्रभावित करता है उसमें प्रमुख रूप से ये स्पाइक प्रोटीन एक तरह से उसके साथ संलग्न होने में मदद करते हैं। तो इन कोशिकाओं को एक तरह से ये नुकसान पहुंचाता है और यह अवरुद्ध कर देता है कोविड नाइन्टीन के वायरस को किसी भी शरीर के भाग में कोशिका में एक तरह से अपने आप को स्थापित करने के लिए। इस प्रक्रिया के लिए इस एंटीबॉडी को काफी महत्वपूर्ण माना जाता है। मोनोक्लोनल एंटीबॉडी की अगर हम बात करें तो कैंसर के साथ साथ अन्य प्रकार की जो प्रतिरक्षा प्रणालियों से संबंधित जो बीमारियां हैं या बचपन के जो वायरल संक्रमण हैं या अन्य प्रकार के जो रोग हैं उनको एक तरह से उनका सही रूप में इलाज करने के लिए इस प्रक्रिया को काफी महत्वपूर्ण माना जाता है। और आप ध्यान रखें ये किसी तरह की रासायनिक यौगिक नहीं है और यह प्राकृतिक एंटीबॉडी पर आधारित होते हैं। और जब हम एंटीबॉडी की बात करते हैं तो वो प्रोटीन होते हैं जो शरीर खुद को बीमारी से बचाने के लिए पैदा करता है। लेकिन जब हम बात करते हैं मोनोक्लोनल एंटीबॉडी तो इनको एक तरह से प्रयोगशाला में बनाया जाता है और बड़े पैमाने पर इनका उत्पादन किया जाता है। तो इसीलिए कभी-कभी इस तरह के जो एंटीबॉडी जो प्रयोगशाला में बनते हैं इनको डिजाइनर एंटीबॉडी भी कहा जाता है। एंटीबॉडी की अगर हम बात करें तो कुछ विशिष्ट लक्ष्यों को एक तरह से देखकर वो काम करते हैं और जिनके लिए इन एंटीबॉडी का उपयोग किया जाता है, जैसे वायरस की बात करें, बैक्टीरिया या कैंसर की कोशिकाएं, उनको यह हानि रहित एक तरह से बनाते हैं। तो इस रूप में एंटीबॉडी का प्रमुख रूप से उपयोग हो पाता है। मान लीजिए शरीर के अंदर अगर कोई वायरस पहुंचा हुआ है तो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी का काम ये रहता है कि इस वायरस को निष्क्रिय करके आगे कार्य करने से एक तरह से रोके।
या इस मोनोक्लोनल एंटीबॉडी के द्वारा इस वायरस को एक तरह से शरीर के अंदर एक बाहरी जो भाग है उसके रूप में चिन्हित किया जाता है। और हमारे शरीर में जैसे ही बाहरी किसी तरह के आक्रमण की एक सूचना होती है, किसी तरह के संक्रमण की सूचना होती है, हमारे शरीर का जो प्रतिरक्षा प्रणाली है वो एक तरह से इन आक्रमणकारियों को हटाने के लिए प्रयास शुरू कर देता है। तो इस प्रक्रिया को शुरू करने में भी कभी-कभी मोनोक्लोनल एंटीबॉडी प्रमुख रूप से कार्य करते हैं। मोनोक्लोनल एंटीबॉडी की अगर हम बात करें तो हमारे शरीर की जो सामान्य प्रतिरक्षा प्रणाली है उसी की तरह यह कार्य करता है और इसके जो विशिष्ट लक्ष्य होते हैं उनको प्रमुख रूप से यह लक्षित करके कार्य करता है। आप ध्यान रखें, इस तरह की जो एंटीबॉडी प्रयोगशाला में बनी है वो हमेशा किसी वायरस के खिलाफ ही नहीं होती है। जैसे अगर आप उदाहरण देखें तो कोविड नाइन्टीन में कभी-कभी देखा गया है कि जो मरीज हैं वो साइटोकाइन स्टॉर्म से भी एक तरह से प्रभावित होते हैं और उनकी स्थिति अगर खराब होती है तो एक बड़ा कारण माना जाता है। आप ध्यान रखें, किसी भी तरह का वायरस का अगर संक्रमण होता है तो हमारे शरीर की जो प्रतिरक्षा प्रणाली है या प्रतिक्रिया बहुत बड़ी होती है तो यह भी शरीर को नुकसान पहुंचा सकता है। तो इस प्रक्रिया को धीमा कैसे किया जाए, यह कार्य भी एक तरह से इस तरह के मोनोक्लोनल एंटीबॉडी कर सकते हैं। यानी शरीर की जो प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया है उसको कम करने के लिए भी एक तरह से इन एंटीबॉडी का उपयोग किया जा सकता है। और इस तरह की जो प्रक्रियाएं हैं उन्हें कोविड नाइन्टीन में मरीजों में बड़े पैमाने पर देखा गया है, तो उसको रोकने के लिए भी एक तरह से हम कार्य कर सकते हैं। यानी प्रतिरक्षा प्रणाली आवश्यकता से ज़्यादा तेज ना काम करे, यह रोकने के लिए इस तरह के एंटीबॉडी का उपयोग किया जा सकता है। इन मोनोक्लोनल एंटीबॉडी की अगर हम बात करें तो प्रयोगशाला में प्रमुख रूप से ये चीनी हैमस्टर एक तरह से जो जीव होते हैं उनके अंडाशय कोशिकाओं में इनको प्रमुख रूप से उत्पन्न किया जाता है। यहाँ पर आप देखें, ये कोविड नाइन्टीन का वायरस है, ये इसके स्पाइक्स का पार्ट है और ये जो ग्रीन कलर है ये एक तरह से मोनोक्लोनल एंटीबॉडी है। तो जब चारों तरफ से ये वायरस को एक तरह से यहाँ पर सराउंड किया हुआ है, घेरा हुआ है, ऐसी स्थिति में कोविड नाइन्टीन का जो वायरस है वो लगभग निष्क्रिय स्थिति में हो जाता है और आगे अपनी जो क्रिया है उसको बढ़ा नहीं पाता है। तो ये जो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी है वो वायरस के साथ एक तरह से जुड़कर उसको किसी भी तरह के नुकसान पहुंचाने से रोकती है। ये हमारा 27 जुलाई 2021 का Daily Quiz था। आने वाले दिनों में अन्य दिनों के Daily Quiz हम आपको इसी तरह से उपलब्ध कराते रहेंगे। BYJU'S IAS Hindi को आप बहुत पसंद कर रहे हैं, अधिक से अधिक संख्या में लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।